दुनिया में फास्ट स्पीड वाली ऐसी सी कार्स मौझूद है जो रफ्तार के मामले में तूफान को भी माद देती है ये सूपर कार्स घंटे बर में तीन से चार सो किलोमेटर तक की दूरी तै कर सकती है आईए आपको दुनिया की 5 सबसे तेज रफ्तार वाली कारों के बारे में बताते हैं लेकिन यदि आपने हमारा रहस्ट से टॉक शो चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज इस लाल रंग के बटन को नीचे जाकर दबा दीजिए और साथ में लगी घंटी को भी दबा देना ये दुनिया की सबसे तेज चलने वाली कार है ये कार 5.8 सेकिंड में 540 किलोमेटर प्रति घंटी की रफ्तार पकड़ लेती है इस कार में J60 कोर्स की क्रेन हेलिकॉप्टर का इंजन लगा है ये इंजन धाई हजार किलोग्राम का दबाव छूड़ता है जिससे कार को 10 हजार हार्स पावर के उर्जा मिलती है इतनी तेजर अफ्तार से दौड आने के लिए कार को 95 लेटर इंधन की जरूत पड़ती है इस कार का कुल वजन 794 किलोग्राम है इस कार की तेज गती को रोखने के लिए कार में 4.3 मीटर के दू पैराशूट और साथ में दू हैडरोलिक ब्रेक भी है इस ट्रक को रोखने के लिए दू स्पेशल पैराशूट भी लगाए है इस ट्रक की सामाने स्पीड 412 किलोमेटर प्रती घंटे की है 612 किलोमेटर प्रती घंटे की तेज रफतार से दौडने की वज़े से इस ट्रक का नाम गिनीज गुक अफ वर्ल्ड रेकॉर्ड में दर्च है इस कार की स्पीड 215 किलोमेटर प्रती घंटे की है इस कार में लगे 8 सिलेंडर इंजन कार को 405 हर्स पावर के उठ जा देते हैं इस कार में लगे जबर्दस टायर को सौथ कोरिन कमपनी हैंकॉक ने पनाया है नमबर दो प्लाइ माउथ एयर रेडियल ट्रक इस कार को जैक ओफ 875582 रेडियल इंजन के साथ तयार किया गया जिसे 1991 के 1955 बिजनस लाइन सी प्लेन से निकाला गया ये कार 300 हर्स पावर की है इस कार में एर कूल सिस्टम भी लगा हुआ है जिसमें गरम हुए इंजन को ठंडा किया जाता है इस कार के इंजन को बड़ी ही सूजबूज के साथ कार में लगाया गया जिससे कार चलाते समय किसी को कोई परिशानी ना हो नमबर एक, ब्रुटस ये दुनिया के ऐसी पहली कार है जिसमें BMW एरक्राफ्ट का इंजन लगा इस कार का वजन 510 किलो है ये कार 1.8 मीटर लंबी और 1.1 मीटर उची है इस भारी इंजन का वजन सहने के लिए 1908 की LA France American कार का इस्तमाल किया गया इस कार में लगे स्पेशल इंजन सिस्टम की बदोलत ये कार एक लीटर पेट्रोल में 100 किलोमेटर तक चलाई जा सकती है तो आप हमें कॉमेंट में बताईए कि आपको सबसे जदा आकरशित किस कार ने किया